नमस्कार, डेली करंट वीडियो में आपका स्वागत है। आज के कार्यक्रम में हम पर्यटन पर चर्चा कर रहे हैं। हाल ही में मलेशिया ने भारतीय नागरिकों को 30 दिनों की अवधि के लिए 31 दिसंबर 2024 तक वीजा मुक्त यात्रा सुविधा का निर्णय लिया है। भारतीय यात्रियों को इस तरह के विशेषाधिकार देने में मलेशिया, श्रीलंका और थाईलैंड जैसे देशों की सूची में शामिल हो गया है। भारतीय नागरिकों को वीजा मुक्त प्रवेश की पेशकश करने का मलेशिया के निर्णय का पर्यटन को बढ़ावा देने से कहीं ज्यादा व्यापक महत्व है। मलेशिया में कोविड के बाद आर्थिक सुधार में पर्यटन एक केंद्र बिंदु के रूप में उभर रहा है। यह पहल देश को एक आकर्षक गंतव्य के रूप में स्थापित करने का प्रयास कर रही है। लंगकावी समुद्र तटों जैसे अपने सुंदर स्थानों के लिए प्रसिद्ध मलेशिया का लक्ष्य पर्यटन क्षेत्र में अपने नेतृत्व को फिर से हासिल करना है। विदेश मंत्रालय के अनुसार वर्तमान में नेपाल, भूटान और फिजी सहित 16 देश भारतीय पासपोर्ट धारकों को एक निर्दिष्ट अवधि के लिए वीजा मुक्त पर्यटन की सुविधा प्रदान करते हैं। पासपोर्ट इंडेक्स वेबसाइट के अनुसार वर्तमान में कम से कम 26 देश भारतीय पासपोर्ट धारकों को वीजा मुक्त पहुंच प्रदान कर रहे हैं। आइए अब हम वीजा मुक्त सुविधा की गतिशील प्रकृति को देखें। किसी देश द्वारा भारतीय पर्यटकों के लिए वीजा मुक्त सुविधाओं की अवधि अलग-अलग होती है, जो अक्सर मेजबान देश के लिए फायदेमंद कारकों पर निर्भर करती है। मलेशिया के मामले में वीजा मुक्त योजना 31 दिसंबर 2024 तक वैध है। यह सुरक्षा मंजूरी के अधीन है। यह ध्यान रखना आवश्यक है कि वीजा मुक्त प्रवेश के प्रावधान का मतलब प्रवेश बिंदुओं पर सुरक्षा प्रोटोकॉल में डील नहीं है। वीजा मुक्त यात्रा की पेशकश करने वाले देश सुरक्षा चिंताओं के बारे में सतर्क रहते हैं। उदाहरण के लिए, डोमिनिका और अल सल्वाडोर अमेरिका में अवैध आप्रवासन को रोकने के लिए सख्त जांच होती है। ग्वाटेमाला में भारतीयों के लिए वीजा मुक्त यात्रा की सुविधा दी गई थी, लेकिन अनिर्दिष्ट आप्रवासन के बारे में चिंताओं के कारण इस विशेषाधिकार को वापस ले लिया गया। दुनिया भर के देश भारतीय पर्यटकों को आकर्षित करने के लिए वीजा मुक्त यात्रा से परे विभिन्न रणनीतियों का उपयोग करते हैं। उदाहरण के लिए सिंगापुर, मिस्र और अल्बानिया आवेदन प्रक्रिया को सुव्यवस्थित कर ई वीजा सुविधाएं प्रदान करते हैं। अब भारत में पर्यटन क्षेत्र के महत्व को समझते हैं। भारत में पर्यटन क्षेत्र एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, जो स्थलों के ऐतिहासिक और सांस्कृतिक महत्व को बढ़ाने के साथ उनके संरक्षण को सुविधाजनक बनाता है। सांस्कृतिक संरक्षण के अलावा पर्यटन क्षेत्रीय विकास के लिए एक उत्प्रेरक के रूप में कार्य करता है। इससे स्थानीय अर्थव्यवस्थाओं में पर्याप्त धन का निवेश होता है।
यह न केवल समावेशी विकास को बढ़ावा देता है, बल्कि उद्योगों की कमी वाले क्षेत्रों में सामाजिक समानता को भी बढ़ाता है। वैश्विक स्तर पर पर्यटन किसी क्षेत्र विशेष के बारे में जागरूकता बढ़ाता है और उसके सामाजिक आर्थिक मुद्दों पर प्रकाश डालता है। इस उद्योग का विस्तार सेवा क्षेत्र को भी प्रोत्साहित करता है। साथ ही पर्यटन का विकास समग्र विकास के लिए एक प्रेरक शक्ति के रूप में कार्य करता है। इसमें बुनियादी ढांचे के विकास की आवश्यकता होती है, जो उत्तराखंड में मोबाइल पर्यटन कारवां जैसी पहलों से स्पष्ट है। इसके अलावा पर्यटन रेल मार्ग, विमानन, अचल संपत्ति और सेवा उद्योग सहित विभिन्न क्षेत्रों के विकास में योगदान देता है। यह विदेशी निवेश के अवसर प्रदान करता है, जिससे पर्यटन क्षेत्रों में छोटी कंपनियों को लाभ होता है। परिणामतः पर्यटन संचालन और आतिथ्य उद्योग में रोजगार के अवसर सृजित होते हैं। आर्थिक योगदान के अलावा पर्यटन भारत की सॉफ्ट पावर को बढ़ाता है, जो अन्य देशों के साथ संबंधों को बढ़ावा देता है। इसके अतिरिक्त पर्यटन भारत की जैव विविधता और वन्य जीवों संरक्षण को बढ़ावा देने में सहायक है, जो वैश्विक स्तर पर संरक्षण प्रयासों की ओर ध्यान आकर्षित करता है। पर्यटन क्षेत्र की चुनौतियां। इसके महत्व के बावजूद पर्यटन क्षेत्र को कई चुनौतियों का सामना करना पड़ता है। कई क्षेत्रों में पर्यटन सिर्फ विशेष मौसम में ही होता है। विनिमय दर में अस्थिरता, अंतर्राष्ट्रीय क्रेडिट कार्ड को स्वीकार न करना और उच्च कर एक महंगे गंतव्य के रूप में भारत को स्थापित करते हैं। पर्यटन स्थलों पर कुशल पेशेवर, अंग्रेजी बोलने वाले गाइड और बुनियादी सुविधाएं अपर्याप्त हैं। भूस्खलन और बादल फटने जैसी प्राकृतिक आपदाएं जोखिम पैदा करती हैं। 2013 में केदारनाथ में बादल फटने की घटना ने क्षेत्र में पर्यटन उद्योग पर काफी नकारात्मक प्रभाव डाला था। पर्यटन कमजोर वन्यजीव प्रजातियों को प्रभावित करता है, साथ ही इससे जंगल में आग लगने का खतरा बढ़ता है। इसके अलावा अंधाधुंध कचरा फेंकना पर्यावरण को नुकसान पहुंचाता है। सरकार ने चुनौतियों से निपटने और पर्यटन विकास को बढ़ावा देने के लिए कई पहलें संचालित की है। स्वदेश दर्शन योजना विषय आधारित परिपथों के लिए बुनियादी ढांचे के विकास में राज्य सरकारों का समर्थन करती है। स्वदेश दर्शन और प्रसाद जैसी योजनाएं वन्य जीव, रोमांच, कल्याण और धार्मिक यात्रा सहित विशेष पर्यटन बाजारों पर ध्यान केंद्रित करती हैं। स्वच्छ भारत आंदोलन राष्ट्रीय ऐतिहासिक स्मारकों के आसपास स्वच्छता पर जोर देता है। अंत में, वीजा मुक्त यात्रा का भविष्य और भारतीय पर्यटकों को लुभाने के लिए राष्ट्रों द्वारा नियोजित व्यापक रणनीतियों को सुविधा, सुरक्षा और आर्थिक विचारों के बीच एक नाजुक संतुलन द्वारा आकार दिया जाना चाहिए।